लास्ट शनिवार को मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड किया था एक FRAUD के बारे में, आप सबको बताया था कि कैसे इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी, जो कि एक लाइसेंस एक्टिविटी है, कई लोग उस एक्टिविटी का लाइसेंस नहीं लेके लोगों का यूज़र आईडी पासवर्ड लेके इलीगल काम कर रहे हैं। तो इसके रिस्पॉन्सेज बहुत आए, पॉजिटिव रिस्पॉन्सेज भर भर के आए। At least people are now knowledgeable, at least people who have seen that video, उनको एक नॉलेज हो गया है कि हमको अपने ट्रेडिंग टर्मिनल का यूज़र आईडी पासवर्ड किसी के साथ शेयर नहीं करना है। लेकिन कुछ ऐसे लोगों का भी रिस्पॉन्स आया जिन्होंने थोड़ा नेगेटिविटी फैलाने की कोशिश की। I don't know उनका इंटेंशन क्या था उस नेगेटिविटी में। शायद हो सकता है कि वो उनमें से कुछ हों जिन्होंने खुद भी लोगों का इस तरह से मैनेज किया होगा और अब उनको लग रहा है कि अरे ये तो बात सामने आ रही है तो हम ज़रा ध्यान से रहें। तो लास्ट वीकेंड का वीडियो मुझे बहुत सेटिस्फैक्शन हुआ कि एटलीस्ट मैंने अपनी बात खुल के की। इन द मीनवाइल इस वीक एक और ऑर्डर आ गया सेबी का और बहुत ही डिटेल्ड ऑर्डर है। ये देखिए, ये ऑर्डर बहुत ही डिटेल्ड ऑर्डर है। एक्चुअली मुझे तो कई बार ये एक स्टोरी टेलिंग लगती है कि जिस हिसाब से चीज़ों को सेबी के ऑर्डर में नरेट किया जाता है कि पहले ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर वो हुआ, वो एक स्टोरी से कम नहीं है, एक एंटरटेनमेंट स्टोरी से कम नहीं है। तो ये जो FRAUD अभी सेबी ने एक ऑर्डर के रूप में डिस्क्लोज किया है, इस FRAUD का क्वांटम है 30 करोड़। 30 करोड़ वैसे सुनने में तो बहुत ही छोटा लगता है ना, 30 ही करोड़ तो है, बड़े-बड़े FRAUD देखे हैं, ये तो 30 करोड़ में कुछ बहुत बड़ा FRAUD तो नहीं है। लेकिन अगर इसके थोड़े अंदर में जाएंगे ना तो आपको एक modus operandi पता लगेगा, एक प्रोसेस पता लगेगा। और पता नहीं है कि ये FRAUD ये तो सामने आ गया है, बट और कितने इस तरह के FRAUD हो रहे हैं और क्वांटम उसका क्या है वो शायद टाइम ही बताएगा, या शायद आने वाले दिनों में अब वो ना भी हो, because SEBI इसके ऊपर में जम के अलर्ट हो जाएगा after more revelation from this fraud. दोस्तों ये FRAUD हुआ Axis Mutual Fund के अंदर में। Axis Mutual Fund, अच्छा मैं जो नाम ले रहा हूँ ना, ये मेरा कोई उनसे पर्सनल, अ, अ, कोई नेगेटिविटी नहीं है, कोई दुश्मनी नहीं है, कोई वैसा नहीं है। ये तो ऑर्डर में है तो मैं ऑर्डर की बात ही कर रहा हूँ। एंड ऑल द इंडिविजुअल्स जिनका नाम यहाँ मेंशन्ड है, I may be using those names, I may not be using those names, because नाम इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट है ये कॉन्सेप्ट कि ये FRAUD हुआ कैसे। और ये जो बात सेबी ने सबको बताई है ओपनली, मैं उसी को अपनी भाषा में कन्वर्ट करके सबको बताना चाहता हूँ, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट सबके दिमाग में रहनी चाहिए कि इस तरह का FRAUD भी हो सकता है। तो ये FRAUD जो है Axis Mutual Fund के अंदर में हुआ। कोई भी mutual fund के अंदर में एक फंड मैनेजर होता है और एक डीलर होता है। ये डिफ्रेंशिएशन समझना बहुत ज़रूरी है। फंड मैनेजर कौन है? जो आप नाम सुनते हैं ना, जो, अ, पब्लिक फेस होते हैं, वो फंड मैनेजर का काम ये होता है कि वो डिसीजन लेता है कि भाई इस स्टॉक में मेरे को घुसना है, इस स्टॉक में मेरे को निकलना है और तकरीबन इस प्राइस पे मुझे घुसना है या निकलना है, ठीक है। और वो इंस्ट्रक्शन फंड मैनेजर एक ब्लूमबर्ग ऑर्डर मैनेजमेंट सिस्टम के थ्रू, ब्लूमबर्ग का एक ऑर्डर मैनेजमेंट सिस्टम होता है जहां से जनरली कम्युनिकेशंस होती है, वो कम्युनिकेट कर देता है चीफ डीलर को। और Axis Mutual Fund के एक डीलर है, उनका नाम है वीरेश जोशी, तो मैं जोशी बोलूँगा, फर्स्ट नेम थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है तो याद नहीं रहेगा। मिस्टर जोशी चीफ डीलर थे Axis Mutual Fund के। तो उनका काम क्या था? और उनका काम था जो फंड मैनेजर है उससे जो उनको इन्फॉर्मेशन मिल रही है ब्लूमबर्ग ऑर्डर मैनेजमेंट सिस्टम के थ्रू, उसको रेस्पेक्टिव कुछ ब्रोकर्स लोग को ऑर्डर देना कि वो ट्रांजैक्शन कर सके। और देखिए ब्रोकर्स बहुत सारे इंपैनल्ड होते हैं। कोई भी एक mutual Fund में नियम होता है कि एक mutual Fund सिर्फ एक ब्रोकर के साथ काम नहीं कर सकता, उसके पास इंपैनल्ड ब्रोकर होना चाहिए ताकि वो अपना जो ट्रेड है वो मल्टीपल ब्रोकर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर सके। तो जो डीलर होता है उसका प्राइमरी काम होता है कि जो फंड मैनेजर का इंस्ट्रक्शन है उसको प्रॉपरली एक्सचेंज के अंदर में उतारना उस इंपैनल्ड ब्रोकर के थ्रू। ना ये तो हो गया सीधी लाइन। अब इसमें जो गैप है कि फंड मैनेजर जब बोला और जो ट्रेड उतारने का जो समय आया उसके बीच में जो गैप है, इसका फायदा उठाया जा सकता है और यही फायदा मिस्टर जोशी ने उठाया। ये ये बहुत इंटरेस्टिंग रिपोर्ट है एक्चुअली, इसको पढ़ते पढ़ते मुझे खुद भी बहुत लर्निंग मिलती है। इसलिए मैं मेक श्योर करता हूँ कि सेबी का कोई भी ऑर्डर आता है या सर्कुलर आता है उसको मैं पढ़ूँ, क्योंकि मार्केट का माइक्रोस्ट्रक्चर को अगर हम नहीं समझेंगे तो मार्केट में क्या चेंजेस हो रहे हैं या क्या ऐसी बातें हैं जो शायद हमको तक नहीं पहुंच रही है, वो आपको पता तभी लगेगा जब आपकी आदत होगी ये सब डॉक्यूमेंट पढ़ने की। तो ये पूरा सेबी का ऑर्डर जो आया वो ऑब्वियसली सेबी एक एक्ट है जो 1992 का एक्ट है और सेबी का एक रेगुलेशन है उस एक्ट में, SEBI prohibition of fraudulent and unfair trade practice related to security markets regulation 2003। और इस एक्ट के आधार पर सेबी का काम है कि वो fraud अगर मार्केट में हो रहा है किसी भी तरह का, तो वो fraud को एनालाइज करते हैं और उसके अगेंस्ट ऑर्डर पास करते हैं। ये fraud को टेक्निकली नाम देते हैं front running. Front running के कॉन्सेप्ट को इंडिया में नया कॉन्सेप्ट नहीं है, ये तो दुनिया भर में होता है, ग्लोबल कॉन्सेप्ट है front running का। और सेबी के इस ऑर्डर के अंदर में front running को बहुत ही प्यार से डिफाइन किया गया है। तो मैं वो डेफिनेशंस पे जाता हूँ। Front running का मतलब हो गया बाइंग और selling securities ahead of a large order so as to benefit from the subsequent price movement. मतलब जो बड़ा कुछ ऑर्डर आने वाला है और मुझे पता है कि ये बड़ा ऑर्डर आने वाला है, जैसे फंड मैनेजर ने बोल दिया डीलर को तो उसको पता है कि ये ऑर्डर है, उसके पहले जो मेरे पास समय मिल गया उस समय में मैं कुछ भी करूं, क्योंकि मैं कर रहा हूं, क्योंकि मेरे पास एक ऑलरेडी इंफॉर्मेशन है और उसके बुनियाद पे मैं कर रहा हूं, तो वो front running हो गया। Front running का डेफिनेशन एक ब्लैक लॉ डिक्शनरी, ये मैं यहीं से पढ़ रहा हूं इस ऑर्डर से।
Black law dictionary ninth edition के अंदर front running को डिफाइन किया गया, बहुत प्यारा डेफिनेशन है, सुनिए। Front running, a broker or analyst use of non-public information to acquire securities or to enter into futures and options contract for his or her own benefit, knowing that when the information becomes public, the price of the security will change in a predictable manner. इसका मतलब इंफॉर्मेशन आपके पास थी, आपने या तो कैश मार्केट में काम किया या डेरिवेटिव्स में काम किया और उसके पहले एक पोजीशन बिल्ड कर दिया, क्योंकि आपको पता था ये पोजीशन आप बिल्ड करेंगे तो आपकी कमाई हो जाएगी। ये प्रैक्टिस इलीगल है। Front running बहुत तरीके से की जा सकती है, जैसे कई ब्रोकर भी करते हैं। अगेन सब ब्रोकर खराब नहीं होते, बट ब्रोकर्स के यहाँ पे एनालिस्ट थे, वो लोग अपने व्यूज बताते हैं और कई बार व्यूज बताने के पहले वो लोग को पता है क्योंकि हम व्यू बताएँगे और लोग उन व्यू पे काम करेंगे, तो उसके पहले थोड़ा वो लोग भी front running कर लेते हैं। तो ये इलीगल प्रैक्टिस है। For example, a broker और analyst who work for a brokerage firm may buy shares in a company that the firm is about to recommend as a strong buy or in which the firm is planning to buy a large block of shares. तो समझ में आ रहा है कि जो ब्रोकर लोग का रिकमेंडेशंस होता है ना, उसके पहले आप कई बार देखोगे कुछ एक्टिविटीज हो रही होती है शेयर्स में और अचानक से पता लगा अरे रिकमेंडेशन आ गया है ना। पेटीएम वगैरह का एग्जांपल आपको याद है। मैं अगेन मैं क्लैरिफाई कर देता हूँ कि मैं नाम जो यूज़ कर रहा हूँ बस एक इलस्ट्रेशन के लिए यूज़ कर रहा हूँ। मैं किसी भी कंपनी, किसी भी ब्रोकर, किसी भी फर्म, किसी के अगेंस्ट नहीं हूँ। मैं जनरली कॉन्सेप्ट समझाने के लिए, because मेरा काम है कि लोगों को वो कॉन्सेप्ट समझाऊं जो कॉन्सेप्ट उनको जनरली लोग नहीं समझाते, because मैं मार्केट का हूँ तो it's easier for me to explain you these concepts. अच्छा, एक बात है कि लोग वीडियो बहुत देख रहे हैं मेरा, आप भी देख रहे हैं, लेकिन आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे थे। सब्सक्राइब कर दिए चैनल को ताकि मैं इस तरह के यूनिक यूनिक बातें आपको बताऊं तो एटलीस्ट आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए, प्लस यूट्यूब को ये पता लग जाए कि यार ये आदमी ठीक ही काम कर रहा है, तो इसको और लोगों को प्रमोट किया जाए। प्रमोट करके मेरे को फ़ायदा कुछ नहीं होगा बिकॉज यूट्यूब से पैसे कुछ भी नहीं बनते। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेबी ने एक सर्कुलर में डिफाइन किया कि भाई वही जो डेफिनेशन था ना उसी को उसने सर्कुलर में डिफाइन कर दिया कि भाई अगर प्रीवियस इंफॉर्मेशन के आधार पर कुछ किया जाएगा तो उसको front running बोला जाएगा। नाउ जब हम फंड मैनेजर की बात करते हैं तो उसका एक रोल है कि वो मार्केट रिसर्च करता है, स्टॉक रिसर्च करता है, उसकी टीम होती है एनालिस्ट की, और वो रिसर्च के बुनियाद पे किसी स्टॉक में लेने देने का वो डिसीजन लेता है। तो वो एक क्लीन स्ट्रक्चर है, ओके। वहां पर भी कोई ना कोई FRAUD हो ही रहा होगा। ए-, एक मुझे याद है एक FRAUD आया था कि, अ, अ, कुछ fund managers ने, कंपनीज ने उनको कहा कि भाई आप फंड में मेरा शेयर खरीद लीजिए और मैं आपको उसके लिए पास बैक दे दूंगा। I think SEBI का ऑर्डर कुछ साल पहले आया था, कोई रेप्यूटेड फंड मैनेजर था उसके अगेंस्ट आया था, तो वो एक अलग तरीके का FRAUD है। हाँ, तो fund managers के ऊपर में हमेशा स्क्रूटनी रहती है कि क्या तुमको कंपनी ने पैसा दिया है अपने फंड में वो शेयर खरीदने के लिए, खासकर small cap mid cap companies के अंदर में ज़्यादा होती है। इसलिए देखिए most of the fund manager avoid करते हैं उन कंपनीज को जो हज़ार, पाँच हज़ार करोड़ के मार्केट कैप के नीचे है, बिकॉज वहाँ फ्री फ्लोट भी कम होता है और वहाँ पर चांस होता है कि लोग क्वेश्चन कर सकते हैं कि इसमें आपने पैसा क्यों डाला। बिकॉज आप सोचिए दो तीन हज़ार करोड़ का मार्केट कैप का कंपनी में 200 करोड़ अगर फंड मैनेजर, एक ही फंड मैनेजर खरीदने आ जाएगा तो स्टॉक प्राइस तो 20% ऐसे ही बढ़ जाएगा। तो ये एक एरिया है जो fund manager, PMS manager, AIF manager, इन सब के लिए कंसर्न एरिया है। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर जो मिस्टर जोशी थे उनका काम था डीलिंग करना, मतलब वो ऑर्डर जो फंड मैनेजर से आया उस ऑर्डर पे ट्रांजैक्शन को एग्जीक्यूट करना। वहां पर इन्होंने गोची कर दिया। गोची क्या किया, बड़ा स्मार्ट प्ले किया। भाई ऑर्डर आ गया फंड मैनेजर से, अब वो ऑर्डर को तो दिन भर में एग्जीक्यूट करना है। एक टेंटेटिव फंड मैनेजर ने बता दिया भाई ये क्वांटिटी है और इस प्राइस के आसपास में तुम एग्जीक्यूट कर लो, ठीक है। अब इन्होंने क्या modus operandi किया कि इन्होंने कुछ लोगों से कनेक्ट किया। अगेन मैं नाम वाम नहीं बताऊंगा बिकॉज ये सारे इस ऑर्डर में है और इस ऑर्डर में व्हाट्सएप चैट, ब्लूमबर्ग टर्मिनल पे जो चैट है, ब्रोकिंग फर्म कौन सी इन्वॉल्व है, उन सब का डिटेल इस ऑर्डर में दिया हुआ है। इस ऑर्डर का लिंक मैं वीडियो के नीचे दे दूंगा, आपको, आपको देखना है वो देख लीजिएगा। मेरा पर्पस किसी भी इंडिविजुअल को हाईलाइट नहीं करना, बिकॉज देखिए ये ऑर्डर भी अल्टीमेटली चैलेंज किया जाएगा, बिकॉज सेबी के ऑर्डर्स आप चैलेंज कर सकते हैं, सैट एक अथॉरिटी है वहाँ आप चैलेंज कर सकते हैं, वहाँ आप कोशिश कर सकते हैं कि मैं जीतूँ सैट के ऊपर में, फिर वो कोर्ट में जा सकता है, बहुत सारा प्रोसेस होता है। तो कोई भी ऑर्डर को हमको सर को स्टैंड नहीं मानना चाहिए कि हाँ ये तो इलीगल ही हो गया। सेबी ने कहा है, उनका पॉइंट ऑफ व्यू है, उन्होंने एक ऑर्डर अगेंस्ट में दे दिया है, बट हम अभी भी उसको अ, नाम दे के हम एक्सप्लिसिट नहीं करना चाहते कि ये लोग बदमाशी थे, ठीक है। <clears throat> तो इसमें क्या हुआ, जब सेबी का ये पूरा ऑर्डर के पढ़ा मैंने, तो उसमें मैंने एक एनालिसिस किया कि सेबी ने बड़ा प्यार से कैटेगराइजेशन कर रखा है कि भाई किस किस तरह के लोग होते हैं। एक होता है इंफॉर्मेशन कैरियर, एक होता है अरेंजर और एक होता है enabler. Information carrier, arranger, enabler. Information carrier का मतलब कौन हुआ, जो फंड मैनेजर मिस्टर जोशी है, जिन्होंने एक्चुअली ये चीज को कैरी किया। फिर उसके बाद है अरेंजर, कि ये बिचौलिए होते हैं, बिचौलिए जो आप उनको ऑपरेटर बोल दीजिए या आप कोई भी बोल दीजिए, वो बिचौलिए जो है वो ढूंढते हैं ब्रोकिंग फर्म्स को या कुछ क्लाइंट्स को जो अपने नाम पे काम करने में इंटरेस्टेड होंगे, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ ब्रोकिंग फर्म्स के नाम मेंशन्ड है, दो तीन ब्रोकिंग फर्म्स का नाम मेंशन्ड है। फॉर्चुनेटली कोई भी कैलकाटा से नहीं है, तो हम कैलकाटा को बदनाम कर रखे हैं ना कि यहीं पर होता है सब काम, ऐसा कुछ नहीं है। एक ब्रोकिंग फर्म अहमदाबाद से, एक बॉम्बे से, तो हर जगह हर तरह के लोग अवेलेबल है, तो कैलकाटा को बदनाम मत किया कीजिए। एनीवे <laughs> वो एक अलग बात है, बाद में चर्चा करेंगे कभी। तो ये जो ब्रोकिंग फर्म्स हैं, इन्होंने क्या किया, इन्होंने कुछ क्लाइंट के अकाउंट, क्लाइंट के अकाउंट हो सकते हैं, भाई मेरे कोई क्लाइंट है, मैंने बोल दिया कि सर आपके अकाउंट में ट्रेड कर लेते हैं, तो और कई बार होता है कि क्लाइंट मिलजुल के करते हैं कि चलो मिल के करते हैं और FRAUD होगा तो होगा, कि मिल के कर रहे हैं सबका प्रॉफिट शेयरिंग है तो FRAUD करने में क्या प्रॉब्लम है। तो वो क्लाइंट के अकाउंट्स पे ट्रेड होता है। और ट्रेड कैसे होता है कि सपोज ट्रेड एक बल्क ऑर्डर प्लेस होना है, वो दो ढाई तीन बजे तक प्लेस होगा, तो ग्यारह बारह बजे एक कोई दूसरे अकाउंट में जो इलिसिट अकाउंट है, किसी इलिसिट ब्रोकर के थ्रू वहाँ पर बाइंग कर ली जाती है। तो मैं इलिसिट अकाउंट में बाइंग कर लिया, अब पता है कि तीन बजे या ढाई बजे या दो बजे मैं बाइंग करूँगा कंपनी के अकाउंट पे, जो फंड हाउस है उसके अकाउंट में बाइंग करूँगा, तो मैं पहले से यहाँ बाई करके रखा हूँ और जब फंड हाउस के अकाउंट में बाइंग आएगा तो मैं उन्हीं को बेच दूँगा। तो ये जो डिफरेंस है, यहाँ लिया और उस समय उन्हीं को ही बेच दिया, वो जो डिफरेंस है उसका पैसा जमा हो जाता है। जनरली वो डिफरेंस बहुत बड़ा नहीं होता है, ऐसा नहीं है कि पोजीशन ओवरनाइट कैरी होती है। लार्जली ये सब पोजीशन जो है वो इंट्राडे वाली है, चाहे वो कैश मार्केट में करो चाहे डेरिवेटिव्स में करो। जैसे उसमें कई स्टॉक्स भी मेंशन कर दिए, हिंडाल्को, जोमैटो और बहुत सारे स्टॉक्स हैं जिसके अंदर में इस तरह की front running हुई। जो एफ एन ओ के स्टॉक्स में उसमें फ्यूचर्स को यूज़ किया गया और जो कैश मार्केट के स्टॉक्स है उसमें कैश मार्केट में काम किया गया। तो बहुत सारे कंपनीज है। अच्छा, इसमें एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट नजर आया कि इसमें दुबई का लिंक है। आ, ये घूम फिर के मेरे को समझ में आ गया कि कुछ भी होगा तो दुबई का एक लिंक आना ही है इलीगल काम में। तो दुबई के अंदर में उनका एक्चुअली में एक डीलर बैठा था और उसको यूजर आईडी पासवर्ड का एक्सेस दे दिया गया था उन ब्रोकिंग फर्म्स के टर्मिनल का। तो इसका मतलब दुबई से लॉगिन हो रहा है। अब रेगुलेटर क्या बोलता है इस पे, मुझे इसमें समझ में नहीं आया कि क्या ट्रेडिंग टर्मिनल इंडिया के बाहर से लॉगिन हो सकते हैं क्या ना, बिकॉज आईपी एड्रेस तो कैप्चर होता ही है। तो आई थिंक उसको लेके कुछ ना कुछ तो रेगुलेटर का आएगा कि अगर आप इंटरनेशनल लॉगिन कर रहे हैं तो उसका एक क्वेश्चन मार्क तो डेफिनेटली आएगा। बट आजकल वीपीएन वगैरह के थ्रू वो सबको भी कैमोफ्लेज किया जाता है। तो टेक्नोलॉजिकली जितना भी इसमें रोक टोक लगाने की कोशिश करो, टेक्नोलॉजी का फ़ायदा और नुकसान भी है ना, दोनों तरफ का उसके अंदर में अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। सो <clears throat> तो डीलर बैठा था दुबई के अंदर में, ब्रोकिंग फर्म्स थी एक बॉम्बे अहमदाबाद की एक दो एक एक ब्रोकिंग फर्म्स थी, और जो बिचौलिया था वो बॉम्बे बेस्ड था और उसका काम ही यही था कि फंड मैनेजर लोग को इस तरह से शायद वो फैसिलिटेट करते होंगे, उनका काम ही यही है, तो बीच में वो अपना रेवेन्यू शेयरिंग करते हैं। और फाइनली ये जो मिस्टर जोशी है, इन्होंने आ, क्योंकि इनकी लाइफस्टाइल बड़ी फ्लैम्बॉइंट हो गई, एक्चुअली इनके पास न्यूज़ आर्टिकल भी आई थी, इसमें कहा था कि इनके पास बड़ी बड़ी गाड़ियाँ थी और लोग क्वेश्चन कर रहे थे कि यार एक, एक आम TRADER है ये तो डीलर है, तो इसके पास ये बड़ी बड़ी महँगी महँगी गाड़ियाँ कहाँ से आई? वहीं से ही एक्चुअली इसको क्वेश्चन किया गया। किसी विसल ब्लोअर ने सेबी को कंप्लेन किया कि अरे इस आदमी के पास इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ कहाँ से आ गई। तो एक्चुअली एक चीज़ है कि अगर आप कुछ गलत करें ना, लो प्रोफाइल ही रहिए, ज़्यादा गलत करके पैसा को दिखाएंगे ना तो और भी लोग हैं जो आपको देख रहे हैं और हो सकता है कि आपके पीछे पड़ जाए। तो गलत करने वाले पर्टिकुलरली आप ऐसा करिए, जो सही कर रहे हैं वो आराम से जो करना करिए, बट गलत करने वाले को थोड़ा लो प्रोफाइल ही रहना चाहिए। की लर्निंग है इस पूरे एक्सरसाइज से। तो एक बड़ा इंटरेस्टिंग मेरे को इस ऑर्डर में नज़र आया कि यार ये व्हाट्सअप कम्युनिकेशंस हो गए या जो भी हम प्राइवेट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म देखते हैं, ये कोई प्राइवेट नहीं है, ये तो सेबी ने तो पूरा डेटा डेटा निकाल लिया, सबके हार्डवेयर्स को सेबी ने सीज किया और वहाँ से वीडियो, ऑडियो, इनफैक्ट सेबी ने लिंक भी दिया इस ऑर्डर में कि आप अगर स्कैन करोगे तो आपको ऑडियो मिल जाएगा। मैं वो ऑडियो वीडियो देख रहा था एक, क्या मतलब मानना पड़ेगा सेबी से, एक्चुअली एक तो मानना भी पड़ेगा सेबी को और थोड़ा डर के भी रहना चाहिए, बिकॉज अगर कुछ गलत कर रहे हो ना तो वो गलत को तो भरपाई आपको यहाँ पर ही करनी होगी। देखिए
લખીને લખીને એને કન્ટેન્ટ દેવું છે.
અરે ભાઈ હું તમને એ સમજાવું છું કે એણે જે કન્ટેન્ટ.
मतलब कमेंडेबल है जो इन्वेस्टिगेशन जिस लेवल पे अब सेबी कर सकता है, क्योंकि एक सब जुडिशियल अथॉरिटी भी है तो इन्वेस्टिगेशन भी कर सकता है, ऑर्डर भी पास कर सकता है, तो अच्छा है। मतलब देश बदल रहा है और there is lot of scope of controlling these kind of frauds which is happening, और जैसे जैसे फ्रॉड्स इमर्ज होंगे वैसे वैसे आई थिंक और लॉ टफ होंगे। लॉ टफ होने के एडवांटेज भी है, डिसएडवांटेज ये है कि फिर जो जेन्युइन लोग हैं उनके लिए लाइफ थोड़ा सा टफ हो जाता है। तो यहाँ पर अगर ऑर्डर में देखोगे पेज नंबर चौदह में, यहाँ पर इन्होंने एक्चुअली एक फिगर ही पूरा बना दिया, ये पूरा फिगर बना दिया है कि फलाना डीलर था और अरेंज करने वाले कुछ लोग थे, मिस्टर देसाई वोरा, और फिर उसके बाद में ब्रोकिंग फर्म जो इन्वॉल्व थी, तो पूरा उन्होंने चार्ट बना के एक प्रेजेंट कर दिया कि इस तरह से ये modus operandi वर्क करता है। तो अब हम इससे क्या लर्निंग ले भाई, पहली लर्निंग है कि ये सब काम मत करो कोई कर रहे तो, बिकॉज अल्टीमेटली घूम फिर के ये सब पैसा ना पचता नहीं है, ये कभी ना कभी या तो सामने आ जाएगा या प्रॉब्ली किसी न किसी तरह की बीमारी में वो पैसा खर्च हो जाएगा। तो ये सब फालतू काम करके कोई मतलब नहीं है। मार्केट में नीट एंड क्लीन काम करके भी पैसे बन सकते हैं। ये सिस्टम का नाजायज़ फ़ायदा उठा के पैसा बनाना is not the right approach, but भर भर के होता है। This is the reality of market. I have seen in my career for so many years इस तरह के ऑर्डर्स आते हैं और फिर एक बार लोग अलर्ट हो जाते हैं, फिर वही वही घोड़ा वही मैदान वही वापस से चालू कर देते हैं। But I feel that uh, the more social media is becoming prominent, the more we all are talking about this in open forum, uh, sensitivity towards a cleaner market has gone up. And uh, these orders are good orders to combat negativity which can be associated with market. और दूसरी बात याद रखिएगा कि कोई भी mutual Fund या कोई भी बड़ा आदमी कोई शेयर ले रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो अच्छा है। हाँ, आपको अपना फ्रेमवर्क स्टे stock market में पार्टिसिपेशन का बनाना पड़ेगा, नहीं तो जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूँ, यहाँ वल्चर्स हैं जो बस डेड बॉडी खाने के लिए बैठे हैं, जिनको पैसा ही बनाना है, जिनको भूख ही मिटानी है। तो अगर आप उस वल्चर का शिकार नहीं होना चाहते हैं, if you genuinely want to make money from the market, then you have to create your own framework. नहीं तो आज जो भी पैसा इसने कमाया इस एक्सरसाइज से, और फिर दुबई में कंपनी बना ली, अपने फादर को अपने ब्रदर को उस कंपनी का डायरेक्टर बना दिया, and he wanted to shift, तो बहुत सारी बात है। अल्टीमेटली जो भी पैसा बना वो पैसा तो मार्केट से निकला ना, और वो पैसा हो सकता है कि आप ही का था जो मार्केट के थ्रू निकल गया। So my whole submission is that you should be extremely aware about the money you are investing in market, because there are vultures who are ready to extract that money from you and you will be hopelessly not doing anything about it. आप क्या कर सकते हो? बिकॉज अल्टीमेटली SEBI के पास अपने जा सकते हैं, बोल सकते हैं, ऑर्डर भी पास हो सकता है, बट इस पूरे एक्सरसाइज के अंदर में जो एनर्जी बर्न होगा, जो एफर्ट लगेगा, that probably is not worth it. So अगर हम डे वन से ही प्रिकॉशन पे फोकस करें, precaution is better than cure. Last video में भी ये मैंने बोला, precaution is better than cure. आज भी यही बोल के मैं एंड करना चाहता हूँ, precaution is better than cure and you will keep on finding such things happening in market. So we all have to learn from it and make sure that we don't get involved in any of these things which is there in the market. Thank you ये वीडियो देखने के लिए, और हो सके तो just share with your friends and family, और समय मिले ना तो ये ऑर्डर पढ़ लीजिएगा यार, इसमें मतलब स्टोरी है ये तो गजब, मज़ा आ गया। फोटो वोटो सब दिखाया है उन्होंने, और यू नो जो डीलर थे उनको जो बोलते जादूगर बोलते थे ये, और इसमें जो व्हाट्सअप कम्युनिकेशन है उसमें दिख रहा है जादूगर का ये ये ट्रेड हुआ है, जादूगर का वो ट्रेड हुआ है। बड़ा हिलेरियस एक्चुअली है ये डॉक्यूमेंट ऑर्डर। तो it's a good learning for people like me जो सीधे रास्ता चलना चाहते हैं, and I am sure it will be good learning for you. Thank you, bye, take care.